हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का डाउटनट में। मेरा नाम है, बाद में बता दूंगी क्या है, रुक जाओ पहले। सो, uh, ये है आपकी नाइन्थ की क्लास जिसमें हम लोग शुरू करने जा रहे हैं हमारा नया chapter which is atoms and molecules. ठीक है, सो जो ये चैप्टर है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपकी जो नाइन्थ की केमिस्ट्री है ना उसमें ज़्यादातर थ्योरी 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 होता है। न्यूमेरिकल पार्ट जो है वो इस चैप्टर से शुरू होता है। इससे पिछले जो आपने दो चैप्टर्स पढ़े which was your matter in our surroundings, is matter around us pure, उसमें सारी थ्योरी थी। इस चैप्टर से जो मेन इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल वाला पार्ट होता है वो पार्ट आपका शुरू हो रहा है। ठीक है, चलिए सो मेरी तारीफ में कुछ शब्द सुन लेते हैं। Hello everyone, I am Swati Rathi, your chemistry teacher. ये भी मैं हूँ और ये भी मैं हूँ। ठीक है, सो जल्दी से अब अपनी क्लास को शुरू करते हैं। हम लोग देखते हैं कि आपकी आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे law of conservation of mass and law of constant proportions. अब जो ये लॉज हैं हमारे लिए, they are very very important because यही लॉज आपस में मिलके हमारी पूरी की पूरी केमिस्ट्री को चलाते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल ये दो लॉज एग्जिस्ट करते हैं, इनके अलावा और भी एग्जिस्ट करते हैं, बट हम लोग नाइन्थ क्लास के बच्चे, हम लोग छोटे बच्चे हैं, तो हम लोग सिर्फ फिलहाल इन दो को पढ़ेंगे। जब आप लोग अपनी हायर क्लासेस में इलेवेंथ में जाओगे तो आप लोग और पढ़ोगे। ठीक है, तो जल्दी से अब अपनी क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। ठीक, अब भाई क्लास की शुरुआत में थोड़ा सा वार्म अप हो जाए। अब वार्म अप क्वेश्चंस के अलावा और किस चीज़ से ही बढ़िया तरीके से हो सकता है। सो देखते हैं which of the following is true. आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, और अभी नहीं बताना है, डू नॉट वरी। देखो आप लोगों के पास दो ऑप्शन होंगे, लाइव चैट में आंसर देने के एंड कमेंट सेक्शन में आंसर देने के। तो जो आपका कमेंट एरिया है वहां पर जाके आपको इन क्वेश्चंस के जवाब देने हैं और मैं वहां पर फिर आपको बताऊंगी whether you people set the right answer और नॉट। ठीक है, so this is your first question and this is going to be your second question. Which of the following is a good conductor of electricity? Graphite, iodine, copper या फिर D, both A and C. Out of graphite, iodine and copper आपका कौन सा गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है? ठीक है, सो दिस इज समथिंग जो मैंने आप लोगों को इससे पहले वाले चैप्टर में पढ़ाया है। और जो बच्चा कह रहा है कि नहीं मैडम जी हमने तो नहीं पढ़ा है, तो कोई नहीं, हमारे डाउटनट की ऐप पे जाके आप इससे पिछले वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ लेना। ओके, चलिए अब हम लोग हमारा लेक्चर शुरू करते हैं। सो यार प्लीज़ ऐसा नहीं करना कि कोई भी जवाब नहीं देगा, मुझे पता तो चलना चाहिए ना कि भाई मेरे बच्चों को क्या चीज़ें समझ में आती हैं क्या नहीं, और मुझे उसका कैसे पता चलेगा जब आप लोग जाके अपने कमेंट सेक्शन में जवाब दोगे। ठीक है, चलते हैं आगे। सो, हम लोग पढ़ रहे हैं law of conservation of mass के बारे में।
अब बात कुछ इस तरीके की है कि जिस केमिस्ट्री को हम आज पढ़ रहे हैं, जिस केमिस्ट्री के बारे में मैं आपको समझाऊंगी, जो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी, उस केमिस्ट्री की जो शुरुआत है वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों से हुई। देयर वाज दिस पर्सन जिसका नाम था एंटोन वॉन लेवोइसियर। वो एक फ्रेंच, वो थे, मतलब एक फ्रेंच बंदा था वो, जिनकी फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो ना he was a noble man. Noble man मतलब उनके पास दुनिया भर का पैसा था, नौकर चाकर सारी चीजें थी। सो उनके घर वालों ने उनकी जबरदस्ती जैसे तैसे करके शादी करा दी। उसके कुछ समय बाद उनके जो फादर है उनकी डेथ हो गई। उसके बाद घर को चलाना, सारे बिजनेसेस को देखना, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर आ गई। बट जो एंटोइन जी थे उनका दिमाग साइंस में बहुत ज़्यादा रहता था। उन्हें ना हर एक चीज़ के पीछे का रीज़न जानना होता था। अगर ये पर्टिकुलर चीज़ हो रही है तो इसका दूसरा केस क्यों नहीं हो रहा है, लाइक ऐसा ही क्यों हो रहा है। तो इन्होंने अपने जो सारे काम वाम संभालने के लिए एक बंदे को रख लिया और ये और इनकी वाइफ आपस में मिलके एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते रहे। सो एंटोइन जी ने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया जिससे इन्होंने कंक्लूड किया कि यार मास जो होता है ना वो कंजर्व्ड रहता है। कंजर्व्ड मतलब कि जितना शुरू में हमने मास लिया है उतना ही एंड में मास रहेगा, मास कहीं गायब नहीं होता है। ठीक है, अब हमारे लिए ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा छोटी कि हाँ तो पता है हमें तो ये चीज़, बट तुम मान के चलो कि एक ऐसा टाइम जहाँ पर अगर कोई साइंस की स्टडी करे तो उसको मार दिया जाता था ये सोच के कि यार ये तो चुड़ैल है, ये तो विच है, ये तो ना विच क्राफ्ट करते होंगे, ये तो पक्का काला जादू करते होंगे। तो ये उस टाइम पर साइंस को इतना आगे ले जाने की कोशिश कर रहे थे। एंटोइन जी गए, एंटोइन जी ने फैला दिया आग की तरह, नगर में ढिंडोरा पीट दिया कि यार तुम्हें पता है मास जो है ना, मास एक ऐसी चीज है जो कंजर्व्ड रहता है। मास जो होता है वो जितना तुमने शुरू में लिया है उतना ही वो आखिर में रहता है। लोगों ने इनको बहुत ही ज्यादा नकारा and at the end of the day इनको फांसी देकर मार दिया। सो बेसिकली जो ये लॉ यहाँ पर लिखा है, law of conservation of mass, ये एक तरीके से बहुत ही ज्यादा डेडली लॉ है, एक बहुत ही ज्यादा जानलेवा लॉ है, क्योंकि इस लॉ की वजह से किसी ने अपनी जान गंवाई थी। ठीक है, चलिए तो जल्दी से देखते हैं फिर इस लॉ में असलियत में होता क्या है, हम किस तरीके से इसको पढ़ व समझ सकते हैं। और जहां कहीं पर भी तुम्हें लगे तुम्हें दिक्कत आ रही है, तुम वो टाइम मुझे बता देना कि मैम इस टाइम पे हमें प्रॉब्लम आ रही है या मैम इस कॉन्सेप्ट में हमें प्रॉब्लम आ रही है कमेंट सेक्शन में, and I try to clear that. Okay, चलिए, law of conservation of mass क्या कहता है? The total mass of products, एक second, The total mass of products is equal to the total mass of reactants in a chemical reaction. अब यार हम लोगों ने इतनी बारी देख लिया है कि हमारे आसपास इतने सारे केमिकल रिएक्शंस होते रहते हैं, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता रहता है। हम ब्रीद इन कर रहे हैं, ब्रीद आउट कर रहे हैं, that is a chemical reaction. जो खाना मैं खा रही हूँ वो खाना टूट कर हमें एनर्जी मिल रही है, that is a chemical reaction. इस पेन में कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन होगा जो मैं यहाँ पर लिख पा रही हूँ। So everything around us has a chemical reaction. अब जो केमिकल रिएक्शन होता है उसमें दो चीज़ें होती हैं, रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ पानी कैसे बनता है। पानी बनता है जब हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन साथ में मिलते हैं एंड एच टू ओ बन जाता है। सो, जो चीजें आपस में मिल रही हैं, आपस में घुल मिल रही हैं, आपस में रिएक्ट कर रही हैं, उन्हें हम रिएक्टेंट्स कहते हैं। रिएक्टेंट्स जो होते हैं हमारे, वो इक्वेशन के लेफ्ट साइड में, ये आपकी पूरी की पूरी एक इक्वेशन है। जैसे आप लोगों की मैथ्स में होती है ना इक्वेशन, ये भी एक उसी तरीके की इक्वेशन है। So this is your reactants, ठीक है, this is your products. आई बात समझ में? सो रिएक्टेंट्स एंड हमारे प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। तो इस लॉ का कहना है कि जो हमारे रिएक्टेंट्स होंगे, जितना मास हमारे रिएक्टेंट्स का होगा उतना ही मास हमारे प्रोडक्ट्स का होगा, कुछ भी बीच में कहीं भी गायब नहीं होगा। ठीक, समझते हैं इसको थोड़ा और डीप में, विस्तार में समझते हैं। There is no change in mass during the chemical reaction. Mass can neither be created nor destroyed in a chemical reaction. देखो, माना जाता है कि जो ये हमारी पूरी की पूरी पृथ्वी है, ये पहले एक बहुत ही छोटा एटम थी, फिर उस एटम में एकदम से एक बहुत ही बड़ा एक्सप्लोजन हुआ। उस एटम में एक बहुत ही बड़ा एक्सप्लोजन हुआ और उस एक्सप्लोजन के कारण हमारी ये पूरी की पूरी सृष्टि बन पाई। तो उस बड़े से एक्सप्लोजन के टाइम पर जितना मास बना था, हमारी सृष्टि में अब भी उतना ही मास प्रेजेंट है। ना नया मास कहीं से आया है, ना पुराना मास कहीं पर गया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मैं हूँ, अब जैसे वी डाई, लोग जब मर जाते हैं तो उनकी बॉडी को जला दिया जाता है और या बॉडी डीकम्पोज होने लग जाती है। तो हम जब इस दुनिया में हैं, हमारा एक मास है। When we'll die, तो जो हमारा मास है वो राख बनके या सॉइल में मिल जाएगा या हवा में उड़ जाएगा या फिर फायर, थ्रू फायर वो चीज चली जाएगी, बट वो कहीं ना कहीं बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। It gets converted. Bhagavad Gita जो है उसका एक बहुत ही बढ़िया लाइन है कि जब लोग मर जाते हैं ना, जब हमारी डेथ हो जाती है, सो इट्स जस्ट that कि हमने बस बॉडी चेंज कर ली है। हम पहले एक बॉडी में थे, then we are just going to the another. So एक ये ट्रांसफर हो रहा है, एक हमारा सोल वो का वो है, बस ट्रांसफर हो रहा है। एक नई चीज थी वो किसी दूसरी चीज में कन्वर्ट हो जा रही है। हमारी बॉडी थी वो किसी दूसरी चीज में कन्वर्ट हो जाएगी। तुम्हारी जो बॉडी है वो कहीं ना कहीं किसी पेड़ के लिए खाद बनने में यूज हो जाएगी, किसी जानवर के लिए यूज हो जाएगी, छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों के लिए यूज हो जाएगी। बस it will just get transferred to this very another form. तो ट्रांसफर होता है, बस न्यू क्रिएट नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल मान के चलो एक जो वजन नापने वाली मशीन है, मैं उसके ऊपर खड़ी हुई, मेरे हाथ में एक किलो सेब है और एक किलो संतरा है। सपोज आई वे सेवेंटी केजीज, मान के चलो है नहीं इतना, पर मान के चलो आई वे सेवेंटी केजीज। सो एक किलो संतरा ले ली मैंने, एक किलो सेब ले लिया मैंने, उसको मैं लेकर वेइंग स्केल पे खड़ी हुई तो मेरा वजन कितना होगा, सेवेंटी टू। अब मान के चलो जो मेरे इस हाथ में संतरा थी उसको उठा के मैंने अपने इस हाथ पे रख दिया, ट्रांसफर कर रही हूं मैं, इस हाथ पे रख दिया। अब मेरा ये वाला हाथ खाली है, अब मैं वापस से जब वेइंग स्केल पे खड़ी होंगी तब भी मेरा वजन सेवेंटी टू केजीज होगा। तो इसका क्या मतलब है कि संतरा गायब हो गई या सेब गायब हो गया? नहीं, वो बस किसी दूसरी चीज में मेरे दूसरे हाथ में आ गया है, एक दूसरे फॉर्म में आ गई है चीजें। ओके, चलिए, so mass never vanishes, matter never vanishes, कभी खत्म नहीं होगा, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में, दूसरे फॉर्म से तीसरे फॉर्म में अदल बदल होता जाएगा, बहरूपिया अलग अलग रूप बदलता रहेगा। आगे चलते हैं। अब जैसे सपोज जब हम लोग बॉन फायर करते हैं, जब ठंड का समय होता है, आग वाग जलाकर बढ़िया बैठते हैं, तो थोड़े समय बाद हम लोग ऑब्जर्व करते हैं कि यार उस राख, मतलब उस आग से अब राख बन चुकी है। तो जितनी तुमने लकड़ियां ली थी, सपोज मान के चलो तुम लोगों ने पांच किलो लकड़ियां ली, तुमने पांच किलो लकड़ियां ली, तो क्या पांच किलो ही राख बनी होगी तुम्हारी? नहीं यार, राख तो बहुत कम बनती है मैम, लकड़ियां पांच किलो ली, राख तो पांच किलो नहीं बनती मैम, राख तो पांच किलो से बहुत ही कम बनती है, तो नहीं यार पांच किलो तो नहीं बनती। तो इसका क्या मतलब है कि सपोज मान के चलो कि ये लकड़ियां तुम्हारे रिएक्टेंट थी, ये राख तुम्हारा प्रोडक्ट था, तो क्या यहाँ पर अब law of conservation of mass follow नहीं हो रहा है? क्योंकि law of conservation of mass ने कहा था कि भाई जितना रिएक्टेंट है उतना ही प्रोडक्ट बनना चाहिए, पर यहाँ पर तो ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। फिर क्या अर्थ है इस चीज का, सोचो।
सोचो सोचो सोचो, जब भी किसी चीज में आग लगती है तो क्या सिर्फ राख बनती है और कोई बाई प्रोडक्ट्स नहीं निकलते साथ में, और कुछ निकलता नहीं है क्या? ऑफ कोर्स निकलता है, साथ में निकलता है carbon dioxide and water vapour. So आग जली तुम्हारी, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आग जली, लकड़ियाँ जली, बट सिर्फ राख नहीं बनी, राख के साथ साथ आपकी कार्बन डाइऑक्साइड भी बना, आपका वाटर वेपर भी बना, आपकी राख भी बनी। तो अगर आपने पाँच किलो लकड़ियाँ ली है तो पाँच किलो राख नहीं बनेगी भाई, पाँच किलो राख नहीं बनेगी, आपका वाटर वेपर बनेगा। धुआँ निकलता है ना, धुआँ, वो धुआँ क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड ही तो, तभी तो खांसी आने लग जाती है, तभी तो आँखों में जलन होती है उस धुएँ की वजह से। आपका कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा एंड आपकी राख, राख यानी कि एशेज बनेंगी आपकी। तो ये तीनों की तीनों चीजें मिलाकर पाँच किलो की होंगे। ये लकड़ी थी पाँच किलो की, ये तीनों की तीनों चीजें मिलाकर पाँच किलो की होंगी। So yes, law of conservation of mass follow हो रहा है इवन when लकड़ियाँ जलाई जा रही हैं। जल्दी से देखिए इसको सामने, साइड हट जाती हूँ मैं। Hurry up all of you, hurry up, hurry up, जल्दी से। दस, नौ, आठ, सात, छह, पाँच, चार, तीन, दो और एक। चलो देखते हैं। Does the mass of matter remain same when matter changes state? अब ये सवाल मैं आप लोगों से पूछ रही हूँ। मैंने स्टेट चेंज कर दी, मैंने ना पानी को जमा दिया या मैंने बर्फ को पिघला दिया, तो क्या मास सेम रहेगा? मतलब अगर मैंने चार किलो बर्फ ली है तो क्या वो चार किलो पानी ही बनाएगी पिघल के? या मैंने चार किलो पानी लिया है तो क्या वो चार किलो बर्फ ही बनाएगा जब वो जमेगा? यहाँ पर स्टेट चेंज हो रही है। स्टेट चेंज क्या होती है? सॉलिड से लिक्विड में चेंज होना, लिक्विड से गैस में चेंज होना, इसको हम स्टेट चेंज कहते हैं। सो, ये एक स्टेट चेंज हो रही है। तो क्या मैम जब स्टेट चेंज होती है तब भी law of conservation of mass follow होता है? क्या लगता है तुम लोगों को? सॉलिड से लिक्विड गई, लिक्विड से गैस में गई, law of conservation of mass follow होता है। कैसे होता है?
अगर मैंने लिया एक ग्लास जिसमें हजार ग्राम आइस क्यूब्स है, अगर उसको मैंने पिघला दिया ना तो वो पिघलने के बाद हजार ग्राम पानी बनाएगी, ना ऊपर ना नीचे, हजार ग्राम होगा। जल्दी से देखो इसको, नोट डाउन करो इसको, हरी अप सारे के सारे, hurry up all of you. So glass filled with हजार gram ice cubes will have हजार ग्राम लिक्विड वाटर। ठीक है जी, अंडरस्टूड। अब हम करते हैं कुछ questions, because ma'am what is the point of so much theory when we do not have to learn the theory, we just have to do the numericals. So let's do the numericals. Numericals में कुछ नहीं करना, तुम्हें बस पढ़ना है, जो जो बोला गया सीधा वैसे का वैसा टेपना है। ठीक है, सो देखते हैं फिर क्वेश्चन में क्या है। चार ग्राम हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहा है थोड़े से ऑक्सीजन के साथ to make 36 grams of water. Figure out how much oxygen must have been used by applying the law of conservation of mass. अब यार अपने को पता है कि पानी, देखो अब तक तुम्हें इतना थोड़ा बहुत केमिस्ट्री आ जाना चाहिए कि तुम्हें इतनी जनरल नॉलेज हो जानी चाहिए कि जो आपकी वो है हाइड्रोजन है वो किसके साथ कंबाइन करता है तो पानी बनता है। So these are the some things which you people must know. तो इस एक इक्वेशन लिखो, जैसे मैथ्स में वर्ड प्रॉब्लम होता है, वर्ड प्रॉब्लम के बाद इक्वेशन लिखते हो ना, वैसे ही इक्वेशन यहाँ पे भी लिखो। लिखो यहाँ पे क्या हो रहा है, हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन के साथ। जो जो क्वेश्चन में लिखा है बस उसको अंधाधुंध फॉलो करता जा बेटा। सो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन के साथ। सो हाइड्रोजन ने रिएक्ट कर दिया ऑक्सीजन के साथ और क्या मिला हमें, वाटर। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे वैल्यूज देखो, कितना ग्राम रिएक्ट कर रहे हैं, चार ग्राम हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहा है। बाबा रे बाबा, कितने ऑक्सीजन के साथ, यही हमें निकालना है, यही मुझे पता लगाना है। ओके जी, LHS is equal to RHS कर सीधा। Law of conservation of mass में कुछ नहीं करना। Law of conservation of mass क्या होता है, LHS is equal to RHS। LHS क्या है, रिएक्टेंस, RHS क्या है, प्रोडक्ट्स। अगर तुम्हें केमिस्ट्री की भाषा में समझ में नहीं आता तो मैथ्स की भाषा में समझ, बस LHS is equal to RHS करना है, दैट इज ऑल। तो तुम्हारे पास वाटर कितना गिवन है, छत्तीस ग्राम, थर्टी सिक्स ग्राम। ओके बहुत बढ़िया। तो तुम्हें क्या करना होगा, चार ग्राम प्लस में ऑक्सीजन के मास को एक्स ले लेते हैं। So this is your LHS, left hand side is equal to the right hand side. Law of conservation of mass क्या कहता है, यही कहता है कि LHS is equal to RHS। ठीक है, अब x कैसे निकालोगे तुम, 36 माइनस में 4। क्या बात है, बड़ी तेज कैलकुलेशन हो रही है तुम लोगों की। The correct answer is going to be 32 gram, यानी कि 4 ग्राम ऑक्सीजन के साथ, 4 ग्राम हाइड्रोजन के साथ 32 ग्राम ऑक्सीजन रिएक्ट किया, तब जाके 36 ग्राम मिला, तब जाके 36 ग्राम मिला। मान के चलो हमें law of conservation of mass के बारे में पता ही ना होता और मुझे ये ना पता होता कि मुझे 4 ग्राम हाइड्रोजन के साथ कितने ग्राम ऑक्सीजन को रिएक्ट कराना है अगर 36 ग्राम पानी बनाना है, मैं कभी पानी ना बना पाती, चल बना भी पाती तो एक्यूरेटली ना बना पाती। So law of conservation of mass is very important for us to make new things. मुझे ये ना पता होता कि कितना नाइट्रोजन कितने हाइड्रोजन के साथ मिलेगा कि अमोनिया बन सके। अब अमोनिया खाद में बहुत ज्यादा यूज होता है, तो मैं कभी खाद ना बना पाती। So law of conservation of mass is very helpful and crucial in order for us to know कि भाई कितना प्रोडक्ट बनाना है और कितना प्रोडक्ट बनाने के लिए कितना रिएक्टेंट चाहिए होता है। ठीक है, आई बात समझ में सबको? चलिए आगे चलते हैं। Next question, how much oxygen will be added with 36 gram carbon to give 132 gram carbon dioxide? How much oxygen will add with 36 gram carbon? लगाओ हिसाब, लगाओ हिसाब जल्दी से ऑल ऑफ यू। चलो मैं साइड हो जाती हूँ, इक्वेशन बनाओ अपनी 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 इक्वेशन बना के करो इसको। Hurry up hurry up hurry up. यहाँ ना ऐसे बैठने नहीं आए हो तुम, काम करने आए हो, पढ़ाई लिखाई करनी है नलायको। चलो क्या क्वेश्चन है, हाउ मच ऑक्सीजन, कितना ऑक्सीजन ऐड करूंगी मैं 36 ग्राम कार्बन के साथ कि मुझे 132 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाए। तो ठीक है, फिर क्या कार्बन चाहिए? अच्छा कार्बन के साथ क्या चाहिए? अपने अपने कॉपी पेन उठा के करना है, हाथ चलाओगे तो उतना ही दिमाग चलेगा। ठीक है, पढ़ाई का यही सीधा कॉन्सेप्ट है, जितना हाथ चलता है उतना ही दिमाग, उतनी ही चीजें याद रहती हैं। गलत जगह हाथ चलाने से अच्छा है पढ़ाई लिखाई में ही कर लो। ठीक, वैसे भी मार पिटाई में बड़े लगे रहते होगे तुम। कार्बन कितना है भाई? 36 ग्राम। ओके जी। ऑक्सीजन कितना है मैडम? वही तो निकालना है। अच्छा कार्बन डाइऑक्साइड कितना है? 132 ग्राम।
ठीक है, निकालो। Law of conservation of mass को फॉलो करा है। दुनिया की कोई ऐसी इक्वेशन ही नहीं है जो law of conservation of mass को फॉलो ना करे। तुम बोलोगे मैम यहाँ तो क्वेश्चन में मेंशन ही नहीं है that whether this is following the law of conservation of mass और नॉट। करेगा भाई, दुनिया की सर्वश्रेष्ठ इक्वेशन इस लॉ को फॉलो करेगी। जो लॉ, जो इक्वेशन इस लॉ को फॉलो करती नहीं वो एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती, तुम यूँ मान के चलो। इतनी यूनिवर्सल इक्वेशन है ये, सब फॉलो करते हैं। करो L H S is equal to R H S, hurry up करो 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 करो, शाबाश। साइड हटू, साइड हटू, करो करो, पांच सेकंड की इक्वेशन है, हरी अप करो। छत्तीस प्लस में x is equal to एक सौ बत्तीस। क्या करना है? कुछ नहीं करना। एक सौ बत्तीस माइनस छत्तीस, ये भी करना होगा। ये भी सिखाऊं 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 सब्ट्रैक्ट करना? खुद से नहीं करना कुछ भी, खुद से नहीं करना मैडम हमने कुछ भी। सही है ना? पता चले तुम बोल दो मैडम गलत है ये। <laughs> तुम बता भी दो, टू सिक्स, रुक जाओ यार देखने दो, गलत ना हो कहीं। टू वन, अरे यार नौ आएगा यहाँ पे। देखा तुम लोगों के चक्करों में कैलकुलेशन भी गलत हो गई मेरी, मूर्ख। करो करो बेटा जल्दी से करो। यहाँ पे बारह आएगा, बारह है तो इधर नाइन्टी होगा ना, नाइन्टी सिक्स आएगा ना इधर, ठीक है। दो वन दस, भाई हो जाता है भाई, कभी कभी मिस्टेक हो जाता है, गलती से मिस्टेक हो जाता है। So yes the correct answer is going to be 96 gram, यानी कि 36 ग्राम कार्बन मिलेगा 96 ग्राम ऑक्सीजन के साथ टू मेक 132 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड। मुझे नहीं लगता अब तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, पर एक और क्वेश्चन करते हैं हम to understand this concept better. 4.2 gram of KClO3 is heated to produce 1.92 gram of O2 oxygen and 2.96 gram of KCl as residue. Residue is something, पढ़ा हुआ ना कि फिल्ट्रेट और रेसिड्यू, रेसिड्यू is something जो पीछे बच जाता है, बाय प्रोडक्ट। एक तो देखो होता है मेन प्रोडक्ट, एक होता है बाय प्रोडक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन मेन प्रोडक्ट है, केसीएल तुम्हारा एक बाय प्रोडक्ट है, तो बाय प्रोडक्ट की तरह बन रहा है। तो सबसे पहली चीज क्या करनी है, मैं यहाँ पर लिखती हूँ, फिर उसके बाद हम साथ में करेंगे। सबसे पहली चीज write the equation, write the equation. दूसरी चीज तुम्हें क्या करनी है, राइट द इक्वेशन मतलब केमिकल इक्वेशन। उसके बाद L H S is equal to R H S proof करना है, क्योंकि क्वेश्चन में ही ये दिया है कि भाई प्रूफ करके बता कि L H S is equal to R H S है या नहीं, ये चीज तुम्हें प्रूफ करनी है। तो कर, साइड हट गई हूं मैं, हरी अप, खींच दो खींच दो, बहुत बढ़िया, क्या बात है। Five four three two and one. समझे? समझे कैसे करना है? लिखी इक्वेशन आपने, समझे? चलो साथ साथ करते हैं, सबका साथ सबका विकास। बहुत बढ़िया, चलिए आगे चलते हैं, लिखते हैं यार इसको। तो यहाँ पर क्या है, KClO3 है, इसको जब मैंने हीट किया तो मुझे मिला KCl and O2। KClO3 का एक्सक्यूज मी, थोड़ा सा सर्दी जुकाम चल रहा है जी, माफ कीजिएगा, एक्सक्यूज मी। ठीक, KClO3, KClO3 कितना था? 4.2, KCl कितना था? 2.96 एंड O2 कितना, अच्छा नहीं उल्टा लिख दिया यार मैंने, रुको उल्टा लिख दिया मैंने, छींकने के बाद ना थोड़ा ध्यान इधर उधर हो जाता है जी। KCl है 2.96 एंड O2 है 1.92। अब आपको ये प्रूफ करना है कि क्या ये law of conservation of mass को फॉलो करता है या नहीं। सो बेसिकली आपको LHS is equal to RHS proof करना है मुझे, तो करो फिर, क्या प्रॉब्लम है। LHS में क्या है आपके 4.2, RHS में क्या है आपके 2.96 प्लस में 1.92। सो कुछ नहीं करना है, ऐड करके देख बेटा, 2.96 1.92 कितना होगा, 8 8 1 4.88, यहाँ तो ये 4.2 है, सही किया है ना, 8 8 1। सो दिस इज 4.88, दिस इज 4.2, तो ये तो फॉलो कर ही नहीं रहे हैं, ये तो फॉलो कर ही नहीं रहे हैं। 4.2 इज नॉट इक्वल टू 4.88, यानी कि ये law of conservation of mass को फॉलो कर ही नहीं रहे हैं। They are not following the law of conservation of mass. अब आप बोलेंगे मैम आपने तो अभी कहा था कि सब फॉलो करते हैं, तो ये क्या हाइपोथेटिकल इक्वेशन दे दी है, ये एक हाइपोथेटिकल इक्वेशन दे दी है आप लोगों को। सो, अ, अगर आप लोग वैसे देखोगे सो हर एक इक्वेशन फॉलो करेगी ही करेगी। नोट डाउन कीजिए इसको, hurry up all of you, note down करो इसको अपनी अपनी कॉपियों में।
चलिए चलो आगे चलते हैं, नोट डाउन कर लिया होगा ना। चलिए तो यहाँ पर हमारा खत्म होता है law of conservation of mass. अब हम लोग शुरू करते हैं हमारा नया law, that is law of constant proportions. अब कांस्टेंट चीज का क्या होता है, law of conservation of mass अपना फिनिश है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन देखते हैं। अब कांस्टेंट शब्द का क्या मतलब होता है, जो सेम रहे, जो बिल्कुल सेम रहे, जो कभी भी बदले ना। सो चाहे मैं कांस्टेंट प्रोपोर्शन बोलूं, चाहे मैं फिक्स्ड प्रोपोर्शन बोलूं, चाहे मैं डेफिनेट प्रोपोर्शन बोलूं, एक ही बात है। यहाँ लिख देती हूं मैं फिक्स्ड एंड डेफिनेट, ठीक है। So fixed and definite proportion. So अब ये क्या कहता है देखते हैं जी। A pure chemical compound, pure chemical compound मतलब जिसमें किसी भी तरीके की एक्स्ट्रा इम्प्योरिटीज ना प्रेजेंट हो। इससे पहले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा है ना कि भाई अलग-अलग तरीके के मिक्सचर्स प्रेजेंट रहते हैं, फिर उन मिक्सचर्स को हमें सेपरेट करना होता है। तो ये कह रहा है कि अगर कोई भी प्योर केमिकल कंपाउंड होगा तो उसमें हमेशा सेम एलिमेंट्स प्रेजेंट रहेंगे एंड वो सेम एलिमेंट्स हमेशा सेम ही रेशियो में प्रेजेंट रहेंगे। समझाती हूं मैं आपको। For example, the compound carbon dioxide CO2 can be formed in a number of different ways. कितने तरीके तुम खुद सोच सकते हो जिससे कार्बन डाइऑक्साइड बनती हो। मैंने अभी हवा ली अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर दी। एक तरीका जिससे कार्बन डाइऑक्साइड बना है। तुम लोगों की क्लास लेने के लिए मैं मेरी स्कूटी पे आई तो जो पीछे से धुआं निकला उसमें कार्बन डाइऑक्साइड निकला। This is the second way of carbon dioxide. Third way of carbon dioxide is मेरे घर में जो मार्बल प्रेजेंट है उसको अगर मैं जला दूं, मार्बल इज बेसिकली जो हमारे फर्श में प्रेजेंट रहता है, यहाँ अंडे का छिलका होता है उसमें कैल्शियम कार्बोनेट होता है, तो अगर मैं अंडे के छिलके को जलाऊं तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा, मार्बल को जलाऊं तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा। तीसरा तरीका, चौथा तरीका भाई गाड़ी वाला स्कूटी गाड़ी एक में ही मान लेते हैं। चौथा तरीका इस जब फॉसिल फ्यूल्स को जलाया जाता है, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां कंपनियां करती हैं, उनके थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। So there are n number of reactions जिनके थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। पर क्या ऐसा है कि जो मेरा कार्बन डाइऑक्साइड है उसमें कार्बन ज्यादा होगा, तुम्हारे वाले में कार्बन कम होगा, क्योंकि तुम एक साफ जगह रहते हो जहां पे पोल्यूशन नहीं है? ऑफकोर्स सी बात नहीं है। तुम कहीं का ही उठा लो, कहीं का ही कार्बन डाइऑक्साइड उठा लो, फॉर्मूला सेम रहेगा, जितना कार्बन है उतना ही ऑक्सीजन रहेगा, बशर्ते वो कार्बन डाइऑक्साइड एक प्योर कंपाउंड होना चाहिए। तो जो ये लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन है ये यही चीज कहता है कि चाहे तुम पानी कहीं का ले आओ, तुम अमेरिका का, अफ्रीका का, ऑस्ट्रेलिया का, किसी भी कॉन्टिनेंट का पानी ले आओ, किसी भी जगह का हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले आओ, किसी भी जगह का, किसी भी ब्रांड का तुम ग्लूकोज ले आओ, ग्लूकोज का तो फॉर्मूला सेम ही रहेगा, C six H twelve O six, छह कार्बन होंगे, बारह हाइड्रोजन होंगे, छह ऑक्सीजन होंगे। सो ये कह रहे हैं कि जो प्रपोर्शन है वो सेम रहता है, प्रपोर्शन बाय मास। जैसे कि कार्बन ऑक्सीजन टू, कार्बन का मास होता है बेटा बारह, ये तुम इसी चैप्टर में आगे सीखोगे अभी कि मास कैसे निकालते हैं, बस अभी के लिए देख लो। कार्बन का मास है बारह, रेशियो निकालना है तो रेशियो लगा दिया। एक ऑक्सीजन का मास होता है बेटा सोलह, ये आप लोगों को लर्न करना पड़ेगा, सिखाया नहीं जाएगा, ये लर्न करना पड़ेगा। इनटू में टू, सो दिस इज बारह इज टू बत्तीस, सो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू सिक्सटीन ज़ा, टू थ्री ज़ा, टू एट ज़ा। सो बेसिकली कार्बन एंड ऑक्सीजन हमेशा थ्री इज टू एट के रेशियो में प्रेजेंट रहेंगे। एक और एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे वाटर है, वाटर एक हाइड्रोजन का मास होता है वन, यहाँ पर दो हाइड्रोजन है तो इंटू टू रेशियो लगा दिया, ऑक्सीजन का है सोलह, सो टू इज टू सिक्सटीन, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, यानी कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन हमेशा वन इज टू एट के रेशियो में रहेंगे। अगर मैंने हाइड्रोजन को टू कर दिया तो ऑक्सीजन हमेशा एट टाइम हो जाएगा, मतलब अगर मैंने इस चीज को इंटू टू कर दिया तो ये भी खुद ब खुद इंटू टू हो जाएगा ताकि रेशियो सेम रहे। अगर मैंने इसको इंटू थ्री कर दिया तो मुझे इसे भी इंटू थ्री करना होगा क्योंकि मुझे ये रेशियो सेम रखना है। So law of constant proportion यही कहता है कि यार चीज़ें हमेशा सेम रहती है। इट्स लाइक जैसे तुम्हारी स्वाति मैम है, स्वाति मैम कहीं भी हो, यहाँ हो कहीं और हो, तुम्हें तुमसे मैं बाहर कहीं मिलूँ, मैं जैसी हूँ मैं वैसी की वैसी ही रहूँगी ना, जिसमें प्यार से अच्छे से तुम लोगों से बात करती हूँ मैं उसी तरीके से अच्छे से तुम लोगों से बात करती रहूँगी। सो मैं सेम रहूँगी, सो मैं कांस्टेंट हूँ, मैं बिल्कुल ही फिक्स्ड हूँ। आई बात समझ में? ठीक, चलिए। सो फिर जो ये हमारा लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन है ये अब हमारा ख़त्म होता है और आप लोगों को अब मैं कुछ अगेन क्वेश्चंस दूंगी uh, जो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताने होंगे। आप बोलोगे मैम इसके ऊपर आपने न्यूमेरिकल्स नहीं कराए, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन के ऊपर कम न्यूमेरिकल्स हैं और आप लोगों से कम ही पूछे जाते हैं, बट एकदम से मुझे आप लोगों के ऊपर पूरा ओवरलोड नहीं कर देना है तो उसको मैं कराऊंगी आपकी नेक्स्ट क्लास में फॉर श्योर करा दूंगी, ठीक है। सो ये है आप लोगों का दूसरा सॉरी तीसरा question. All samples of carbon dioxide contain carbon and oxygen in the mass ratio of three is to eight. Just अभी देखा है हमने, जस्ट अभी थ्री इज टू एट निकाला है।
This is in agreement with the law of, कि जो ये कॉन्सेप्ट है कि जितने भी सैंपल होंगे कार्बन डाइऑक्साइड के उसमें कार्बन एंड ऑक्सीजन हमेशा थ्री इस टू एट के रेशियो में होगा, ये कौन से लॉ के तहत हम कहते हैं? Law of conservation of mass, law of conservation of momentum, ये आपने फिजिक्स में पढ़ा है, चलो एक हिंट मैंने दे दिया कि ये करेक्ट आंसर नहीं होगा। लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शंस या फिर option D both A and C. अब ये भी आप लोगों को बेटा कमेंट सेक्शन में जाके मैम को बताना होगा, बिकॉज जब तक आप कमेंट सेक्शन में नहीं बताओगे हाउ वुड आई नो कि मेरे स्टूडेंट्स को कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है या नहीं। एंड अभी तो मुझे आपको बहुत सारी चीज़ें समझानी है, सो, जितना आसानी तरीके से आप मुझे बता पाओगे कि हाँ जी मैम हमें ये समझ में आया पर ये नहीं आया, उतना ही मेरे लिए ईजी होगा आपको चीज़ें समझाना। सो, थोड़ी सी आप मेरी हेल्प कीजिए, मैं आपकी थोड़ी सी हेल्प करूंगी। Law of constant composition is also known as definite proportion, multiple proportion, conservation of mass या फिर option D both A and C। ठीक है, सो, जो ये चार क्वेश्चंस हैं आपके, क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 3 एंड क्वेश्चन 4, इनको आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जाके लिखना है, प्रॉपर सीरीज में बताना है आप लोगों ने। आप लोगों के जो कोई भी डाउट रह गए हैं, आपको कोई न्यूमेरिकल समझ में नहीं आया तो आप बोल देना मैम न्यूमेरिकल नंबर 1 नहीं समझ में आया, न्यूमेरिकल नंबर 2, न्यूमेरिकल नंबर 3, जो भी समझ में नहीं आया please feel free to talk to me about that. Okay, चलिए तो देखते हैं आपकी अगली क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे। सो, आपकी अगली क्लास में हम लोग पढ़ेंगे मोल कॉन्सेप्ट के बारे में, और जिन बच्चों को नहीं पता मैडम मोल कॉन्सेप्ट क्या है, ये क्या नई चीज़ है, तो हम लोग पढ़ेंगे आपके एवोगैड्रोज नंबर के बारे में। So mole concept and Avogadro's number ये एक दूसरे से लिंक्ड रहते हैं, एक दूसरे से सेम सेम रहते हैं। सो हम इसी चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। So it's going to be a very interesting and a very very interactive class. Okay, चलिए तो फिर thank you to all of you, मिलते हैं आपकी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।